बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का स्पोर्ट्स तक में। ICC Odi Batsman Ranking की बात करेंगे, जहां पर भारत के कप्तान Rohit Sharma को बहुत फायदा हुआ है। Rohit Sharma ने एक लंबी छलांग लगाई है। Rohit Sharma पिछले हफ्ते टॉप टेन में नहीं थे, लेकिन इस बार वो पहुंच गए हैं टॉप टेन में और थोड़ा सा अच्छा प्रदर्शन और आएगा तो Rohit Sharma टॉप फाइव में भी पहुंच पाएंगे। और इसके अलावा बात करेंगे Virat Kohli की। Virat Kohli को थोड़ा सा नुकसान हुआ है, लेकिन उम्मीद जताते हैं कि आने वाले हफ्ते में Virat Kohli ऊपर ही जाएंगे। लेकिन सबसे पहले आपको आईसीसी के बैट्समैन की रैंकिंग दिखाता हूं। अपडेटेड रैंकिंग है, इसमें आपको पता चलेगा कुछ खिलाड़ियों का प्रदर्शन जो पिछले हफ्ते अच्छा रहा था उनको कैसे फायदा हुआ है। तो आप देख सकते हैं मेरे पीछे सबसे पहले नंबर पर आप देखेंगे Babar Azam को। Babar Azam के आठ सौ छत्तीस रेटिंग अंक है और वो नंबर एक पर है। Babar Azam पाकिस्तान और इंडिया के बीच जो मुकाबला हुआ था वहां पर उन्होंने एक हाफ सेंचुरी जड़ी थी और इस वजह से आपको नंबर एक पर वो दिखाई दे रहे हैं। Shubman Gill के पास मौका था उन्हें नीचे करने का, लेकिन Shubman Gill डेंगू की वजह से पहला जो ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट मुकाबला है वो नहीं खेल पाए, दूसरे मुकाबले में भी वो नहीं खेले, लेकिन तीसरे मुकाबले में वो खेले, पर वहाँ उनके रन ज़्यादा नहीं आए, कुछ अच्छे शॉट्स लगाए लेकिन बड़ी पारी नहीं खेल पाए। इस वजह से Shubman Gill आपको दूसरे नंबर पर दिखाई देंगे। तो इसके अलावा एक बार हम नज़र डाल देंगे तीसरे नंबर पर तो वह है Quinton de Kock. Quinton de Kock ने लगातार दो सेंचुरी जड़ी इस वर्ल्ड कप में, पहले और दूसरे मैच में। वहां पर उनका प्रदर्शन जिस तरीके का रहा इस वजह से उन्हें रैंकिंग में भी फायदा मिला और वो नंबर तीन पर आ गए हैं क्विंटन डिकॉक। हालांकि नीदरलैंड के खिलाफ अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाए, इसलिए नहीं तो आपको और वो ऊपर जाते हुए दिखाई देंगे धीरे धीरे। हालांकि अभी उनके जो रेटिंग अंक है वो सात सौ बयालीस है, जो कि Shubman Gill से कम है बेहद ही। रेसी वैन डर डुसेन चौथे नंबर पर है साउथ अफ्रीका के, ये हैं सात सौ बत्तीस रेटिंग अंक के साथ। पांचवें नंबर पर हैरी टेक्टर। इसके अलावा हम बात करेंगे भारतीय कप्तान Rohit Sharma की। हैरी टेक्टर आयरलैंड से आते हैं, सात सौ उनतीस रेटिंग अंक है। लेकिन अगर आप देखें Rohit Sharma को तो Rohit Sharma सात सौ उन्नीस रेटिंग अंक के साथ नंबर छह पर बने हुए हैं। Rohit Sharma पिछले हफ्ते ग्यारहवें नंबर पर थे, उन्होंने अच्छी छलांग लगाई, पांच पॉइंट की पांच जगह की उन्होंने छलांग लगाई ये कहेंगे, और पहुंच गए नंबर छह पर। तो Rohit Sharma आपको दिखेंगे ऊपर जाते हुए और आने वाले हफ्तों में, क्योंकि इंडिया को अभी और मुकाबले खेलने और Rohit Sharma जिस तरीके के फॉर्म में चल रहे हैं, उम्मीद ये की जा रही है कि Rohit Sharma जल्दी आपको टॉप फाइव में भी एंट्री करते हुए दिखाई देंगे। तो Rohit Sharma ने जो सेंचुरी लगाई अफगानिस्तान के अगेंस्ट, उसके बाद पाकिस्तान के अलावा जो खिलाफ कमाल का प्रदर्शन किया, तेज पारी खेल रहे हैं, कमाल के फॉर्म में नजर आ रहे हैं Rohit Sharma. तो उम्मीद की जा रही है कि ऐसी ही पारियां वो आगे खेले और टॉप फाइव में जल्दी एंट्री मारे। और साथ ही Shubman Gill के लिए उम्मीद की जा रही है कि जल्दी वो नंबर एक बन जाए अच्छा प्रदर्शन करके। तो मौके हैं आगे इनके लिए। नंबर सात पर आप डेविड वार्नर को देखेंगे ऑस्ट्रेलिया के, नंबर आठ पर डेविड मलान। अब यहां पर नंबर सात पर जो थे पिछले हफ्ते थे Virat Kohli, लेकिन Virat Kohli को थोड़ा सा नुकसान हुआ है और वो डेविड मलान के साथ संयुक्त रूप से आप नंबर आठ पर उनके देखेंगे, क्योंकि दोनों के जो रेटिंग अंक है वो बराबर हैं, सात सौ ग्यारह सात सौ ग्यारह। इंग्लैंड के डेविड मलान, इन्होंने भी एक सेंचुरी लगाई है इस वर्ल्ड कप में। Virat Kohli की बात करें तो शुरुआती दो मैच में दो हाफ सेंचुरी थी, लेकिन पाकिस्तान के अगेंस्ट ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन किया नहीं, तो थोड़ा सा नुकसान हुआ है। हालांकि Virat Kohli के लिए आप देखेंगे कि रेटिंग इतनी मायने नहीं रखती है, रैंकिंग इतनी मायने नहीं रखती, क्योंकि उनका प्रदर्शन इतना बेहतर है। लेकिन एज ए इंडियन फ़ैन हम तो यही चाहेंगे कि Virat Kohli आने वाले मैचों में खूब रन बनाए और अब हो सकता है कि भारत के तीनों ये बल्लेबाज Shubman Gill, Rohit Sharma और Virat Kohli टॉप फाइव में भी आपको आने वाले वक्त में दिखाई दे। और नंबर दस पर है इमाम उल हक पाकिस्तान के, इनका भी प्रदर्शन इस वर्ल्ड कप में कुछ खास नहीं जा रहा। तो ये टॉप टेन मैंने आपको दिखाए ओडीआई बैटिंग रैंकिंग अपडेटेड। और कुछ और बल्लेबाजों को फ़ायदा हुआ है, जैसे कि आप देखेंगे कि अफगानिस्तान के गुरबाज वो अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं इस वर्ल्ड कप में, तो वो भी ऊपर गए हैं। इवन जो नीदरलैंड के कप्तान स्कॉट एडवर्ड्स हैं, उन्होंने जो कमाल की पारी खेली, इससे उन्हें जरूर रैंकिंग में फ़ायदा हुआ होगा। तो जो खिलाड़ी अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं उन्हें ज़रूर फ़ायदा हो रहा है और जो नहीं कर रहे हैं उन्हें समझना होगा कि आने वाले वर्ल्ड कप में रैंकिंग तो चलो ठीक, अपनी टीम को अगर आगे बढ़ाना है तो आपको अच्छा प्रदर्शन करना ही होगा। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन की घंटी दबाइए। वीडियो अगर आप हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो जरूर कर लीजिए।